आपने एक नया मार्ग स्विकार लिया है, नया रास्ता आपने अपनाया है, आप जाएए, हमारी शुब कामना है, आप सरकार बनाईए, लेकिन क्या मुख्यमंत्रिपद आपको मिलने वाला है, वो तो शिव सेना में ही बिल सकता था आपको, बहर कोई नहीं देगा, ना नार संजे राउत का ये बयान, संजे राउत का ये बयान उस वक्त का है, जब शिंदे ने बगावत किया था, बगावत तो कर दिया था, लेकिन उस वक्त मुख्यमंत्री वो नहीं बने थे, और उसी बीच संजे राउत ने ये बयान दिया था, और कहा था कि वो मुख्यमंत्री नहीं बने गे संजराउत के हसीन सपने तो यही थे लेकिन वो पूरे नहीं वे एकनात शिंदे मुखमंत्री बन गए अब जब मुखमंत्री बन गए तो संजराउत को एक बड़ा जटका लगा और उसके साथ ही पार्टी को छीनने की भी कोशिश वो लगातार कर रहे हैं इसस और यह तस्विर देखकर संजराउत रात भर उस दिन सो नहीं पाए थे क्योंकि उन्हें पता था कि अब तक जो पॉलिटिक्स वो करते आएं हैं जिस तरीकी की बयानबाजी रही है सीधे तोर पर वो धंकी देते आएं हैं और यह कहते थे कि हमसे जो टकराएगा चूर उसे ना आग है अगर हांत लगाओगे जल जाओगे बीजेपी पियम मोदी ग्रियमंत्रिया मिशा देवी इंफर्णवीस किसी कोनों नहीं चुड़ा लेकिन बगावत किसने की एक नात शिंदेरी अपनों ने ही अपनों को लूट दिया और संजे राउत को यह तगड़ा चटका लगा है और इसने काफी आहत हैं अभी भी इससे उबरे नहीं है लगातार उनके बयानों में नर्मी देखी जा रही है लेकिन अभी देखना दल्चस्त हुगा कि आने वाले चुनाओं में जनता किसे सपोर्ट करती है जी हैं बहराल इस खबर को लेकर आपका क्या कह ना है कमेंट करके जरूर बताईएगा और अगर वीडियो आपको पसंद आए तो चैनल को प्लीज सब्सक्राइब कर लें वीडियो को लाइक करें कमेंट करें और शेयर करें ताकि हम भी मोटिवेट हूं और ज्यादा से ज्यादा वीडियो आप तक पहुचाएं आपको अ